आज बनाएँगे हम लोग creamy red sauce pasta. बहुत ही टेस्टी होता है ये। अब हम एक कढ़ाई को चढ़ाएँगे, उसमें तीन से चार ग्लास पानी को बॉयल होने के लिए डाल देंगे। उसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे और थोड़ा सा उसमें हम लोग ऑयल को डाल देंगे। पानी अब बॉयल होने पर है। देखिए पानी पूरे अच्छे से बॉयल हो गए हैं। अब इसमें हमने 300 ग्राम के करीब pasta को डाला है। Pasta मेरा सॉफ्ट हो चुका है। अब उसमें ठंडे पानी को डाल करके pasta को हम लोग निकाल लेंगे। Pasta बहुत ज़्यादा ना गलाएं, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा इसका टेस्ट। अब एक फ्राई पैन में हम लोग दो चम्मच देसी घी लेंगे। आपको जो लेने का मन, बटर भी ले सकती हैं, तेल भी ले सकती हैं, और दो बड़े चम्मच maida को डाल करके उसको अच्छी तरह से भून लेंगे। अब देखिए कितना अच्छा इसका कलर आ गया है ना। अब इसमें हम लोग पहले थोड़ा सा दूध डाल करके इसको मसल मसल के मिलाएंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। अब थोड़ा सा हम लोग दूध डालेंगे और इसे अच्छे से देखिए मसल मसल के हम लोग इसको मिलाएंगे। देखिए इसी तरह से मिलाएं। फिर इसमें हम लोग दूध डालेंगे और फिर अच्छे से मिला लेंगे। इसमें हमने 700 ग्राम का यूज़ किया है दूध का। देखिए अब इसमें उबाल आने लगा। अब black pepper, oregano, chilli flakes, seasoning सब टीस्पून डालेंगे इसमें हम लोग। देखिए अब इसमें उबाल आने लगा है और कितना creamy creamy लग रहा है ना। इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा होता है। अब इसमें तीन स्लाइस हम लोग cheese डालेंगे। आपका अपना मन है, आप जितना भी cheese डालें। अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है। चलिए अब एक प्याज, एक शिमला मिर्च को रफली मैंने काट लिया है और टमाटर का प्यूरी बना करके हमने रखा है। टमाटर को उबाल करके उसको मिक्सी में चला लिया है और दो चम्मच Tomato ketchup उसमें डाल दिया है।
garlic हम सात से आठ कली लिए हैं, उसको भी क्रश करके रख लिए अब इसमें पहले garlic को डाल देंगे और इसको अच्छे से हम लोग भून लेंगे। अब प्याज डालेंगे, उसको भी एक से दो मिनट के लिए चला लेंगे। अब उसमें हम लोग शिमला मिर्च डालेंगे। उसे भी हम लोग दो तीन मिनट चलाने के बाद उसमें टमाटर का जो हम लोग प्यूरी बनाए थे, वो इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम लोग डेढ़ चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकती हैं। अब इसको अच्छे से हम लोग फ्राई करेंगे। अब इसमें वाइट सॉस pasta मिला करके अच्छे से चलाएँगे। देखिए इसका कलर भी कितना अच्छा आने लगा। और ये जब पकने लगेगा तो इसका कलर और भी अच्छा हो जाएगा। बहुत ही creamy creamy खाने में लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। आजकल के बच्चे को pasta बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप घर पे बना के दीजिए, उन्हें बहुत ही टेस्टी लगेंगे, मार्केट के पास्ते से ज़्यादा अच्छा। और इस तरह से हम लोग सारा pasta को डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से हम लोग चला देंगे। देखने में कितना यम्मी लग रहा है ना, खाने में उतना ही टेस्टी है। देखिए, सभी को अच्छे से हम लोग मिला लेंगे। फिर एक प्लेट में इसको हम लोग देखिए, अब हम लोग प्लेटिंग करेंगे। कितना जूसी और यम्मी है। मैंने जो टमाटर प्यूरी बनाया था, उसमें तीन टमाटर हम लोग बड़े बड़े तीन टमाटर लिए थे, उसको उबाल करके मिक्सी में चला लिए थे और उसमें दो टेबलस्पून Tomato ketchup भी डाल करके मिला लिए थे। अब आप भी बनाइए और खाइए।